सर गुड मॉर्निंग, आज क्या रणीती अपनाई जाए, हर तरफ से खबरे, हर तरफ से डेटा एंड ट्रिगर्स हैं, डॉलर इंडेक्स काफी नीचे आ चुका है, तो अब निफ्टी, बैंक निफ्टी, कोई लेवल्स में बदलाव होगा सर? जो आपका ग्लोबल ट्रिगर हो गया, दूसरा हमारा लोकल ट्रिगर है टीचे नतीजे, वो भी मिले जुले है, ऐसे नंबर नहीं कि जिसके नंबर टीचे से तरो तो तिन चार परसंट गीडाए या बढ़ जाए, तो मिले जुले नतीजे हैं टीचे से, मिले जुले संक्यत हैं, तो फिर इनके चलते हैं, हमें रेंज में ही जेना है, और वो रेंज के साथ से ट्रीट करना है, अब जो सपोर्ट हैं फिर आज के लिए, कल की तेजी के बाद, वो बनेगा 17,950 से 8,000 के लिए पहला सपोर्ट है, इस पर रेंज के आज़ पास आए मुका मिले, तो आप पर खरिदारी करने का आपके लिए चान सोगा, उपर में 18,150 से 8,250 से 8,250 सप्लाई जो ने इस दिए मियाने पर प्रोफिट बुकिंग करके वापस नीचे आने का इंतिजार करें, या पिर ठीक रहेगा, पैंग इस टिका जार तक सवाल है, बादी से 1,500 के ऊपर की ठीक ठी प्रोजिंग लिए, बादी से 1,500 के नीचे बन नहीं हो रहा है, तब तक आप थोड़ा इकमिनान रख सकते हैं कि और पंदोर नहीं होंगे, आज के लिए तुरन दिन के लिए सपोर्ट बादी सपोर्ट बादी से 1,500 की रेंज को मान कर चेले, और उपर इस तनो पर बादी सब्सक्राइब करेंगे, तो मुझे लग रहा है, तो मुझे लगए रेंज मौन मार्केट है, रेंज की अगर आज को फ़ास मुटने पर आपको तोड़ी प्रोफिल करनी चाहिए, तो इसलिए निफ्टी में, अगर आप अठाब 208-202 की रेंज में बादार को आज कल में आते में देखें तो वाँ प्रोफिन करने की राहे हैं। यह आपके लिए रेजिस्टेंस बैंड का की राहे है।